दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि mercedes की एक सीरीज आती है G-Class, जिसकी गाड़ियाँ एकदम आपको सूमो को जैसी देखने को मिलती हैं, एकदम आपको डिजाइन वाइज वैसी ही देखने को मिलती है, लेकिन उसके फीचर्स और स्टाइलिंग वगैरह सारी बहुत अच्छी होती है उससे। इसमें काफ़ी ज़्यादा ये जो है ऑफ रोडिंग के लिए मशहूर होती है और काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी है SUV मानी जाती है। तो यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि Mercedes बेंज ने अपनी G-Class का एक नया जनरेशन मॉडल जो है वो उतार दिए हैं और उसके बारे में अगर कुछ डिटेल्स के बारे में बात करूं तो आपको यहाँ पे बता दूं कि तीन ट्रिम्स में उसको लॉन्च किया गया है और हम बात करने वाले हैं उसी तीनों ही ट्रिम्स के बारे में आज बात करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का autowhizz पे। मेरा नाम है हर्षित और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Mercedes-Benz G-Class के बारे में और आपको बताने वाला हूं मैं इसके बारे में सारी डिटेल्स, प्राइस से लेके इंजन, फीचर्स, स्पेसिफिकेशंस, ओवरऑल सारा ही मेन मेन चीजें डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर अब आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी सजेशन है मेरे लिए या फिर क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिएगा। तो चलिए दोस्तों, फाइनली अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि Mercedes-Benz ने अपनी G-Class जो है उसका अपडेटेड मॉडल यानी 2021 वाला मॉडल जो है वो पूरी तरीके से लॉन्च कर दिया है और केवल और केवल अभी फिलहाल ये यूरोप में बेची जा रही है। तो यहाँ पे अगर इसके बारे में सबसे पहले मैं आपको बताऊं इसके प्राइस से रिलेटेड कुछ, तो ये जो इसका जी थ्री थर्टी डी वर्जन होने वाला है इसकी प्राइस ऑलमोस्ट एक लाख यूरोज के आसपास रखी गई है, जो कि इंडिया में कन्वर्ट होती है इंडियन रुपीज में ऑलमोस्ट 85 लाख रुपीज के आसपास। अगर इसके दूसरे वेरिएंट की बात करी जाए जो जी फोर हंड्रेड डी है उसकी प्राइस है ऑलमोस्ट एक लाख तीन हजार रुपए के आसपास, तो वो इंडियन में कन्वर्ट होता है ऑलमोस्ट 87 लाख रुपीस के आसपास। अब देखिए जो तीसरा इसका टॉप एंड वेरिएंट है जी सिक्सटी थ्री, अगर उसके प्राइस के बारे में बात करी जाए तो उसका प्राइस है ऑलमोस्ट एक लाख पचपन हजार जो यूरोज हैं वो, और अगर उसको इंडियन में कन्वर्ट किया जाए तो वो बनता है ऑलमोस्ट 1.32 करोड़ रुपीज। अब देखिए अगर बात करी जाए Mercedes G-Class के डिजाइन के बारे में तो आप सबसे पहले नोटिस कर पा रहे होंगे कि इसकी डिजाइन बहुत ज्यादा सिमिलर आपको देखने को मिल जाती है महिंद्रा की बोलेरो के जैसे, उसी के जैसा एकदम आपको बॉक्सी जो इसमें डिजाइन है वो देखने को मिल जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको बता दूं कि ये बोलेरो से बहुत ही ज्यादा प्रीमियम आपको देखने को मिल जाएगी। इसका जो कैबिन होने वाला है इसमें जो आपको फीचर्स, इंजन जो भी मिलेगा सब बहुत ज्यादा एकदम टॉप ऑफ द लाइन मिलेगा इसमें। अब देखिए अगर बात करी जाए 2021 Mercedes-Benz G-Class के कुछ की अपडेट्स के बारे में तो यहाँ पे आपको बताना चाहूंगा कि तीनों ही वेरिएंट्स में आपको जो सबसे मेन और सबसे नया चेंज देखने को मिलेगा वो होने वाला है एक Desert mode. तो आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं कि Desert में अगर आप इसको चलाना चाहते हैं तो Desert mode पे आप इसको करके चलाएंगे तो बहुत ही ज्यादा स्मूथ आपको इसकी ड्राइविंग मिल जाएगी। इसके अलावा Desert के एरिया में काफी ज्यादा मदद होगी इस मोड में। इसके अलावा तीनों ही वेरिएंट्स में आपको नया पार्किंग पैकेज देखने को मिल जाएगा जिसमें कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके अलावा ये जो तीनों ही वेरिएंट्स आपको देखने को मिलेंगे ये तीन कलर ऑप्शंस में आएंगे। एक होगा Classic Grey, डीप Green और China Blue. तो ये तीन कलर ऑप्शंस आपको तीनों ही वेरिएंट्स में देखने को मिल जाएंगे।
इसके अलावा आपको बताना चाहूँगा कि इसमें आपको एक Night Package भी अवेलेबल है, जिसमें कई सारे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि कुछ आपको बता दूँ अगर, तो इसमें आपको heated insulating extra tinted glass देखने को मिल जाता है, ऑब्सीडियन ब्लैक मेटालिक एक्सटीरियर देखने को मिल जाते हैं, डार्क एंड लैंप्स देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा इसमें आपको 20 इंच के फाइव स्पोक व्हील्स देखने को मिल जाते हैं, अलॉय व्हील्स होने वाले हैं। तो ये सारे कुछ ऐसी चीजें हैं जो कि आपको इस Night Package में मिल जाती हैं। देखिए, इसके अलावा 2021 Mercedes-Benz G-Class के इंटीरियर यानी कि कैबिन में भी आपको कई फीचर्स नए मिल जाएँगे। जैसे कि आपको बता दूँ, इसमें आपको विंडस्क्रीन कॉकपिट मिल जाएगा, frameless IRVM, ये सारी चीजें आपको standard मिल जाएँगी तीनों ही वेरिएंट्स में। इसके अलावा कुछ और चीजों की बात करी जाए तो इसमें आपको नए एकदम विंडो कंट्रोल्स देखने को मिलने वाले हैं। इसके अलावा इसमें डायनेमिका माइक्रोफाइबर सन वाइजर और ब्लैक फ्लोर मैट देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा अगर सिक्योरिटी के हिसाब से बात करी जाए तो यहाँ पे सिक्योरिटी के हिसाब से भी, भी आपको इसमें काफी नए फीचर्स देखने को मिल जाएँगे। जैसे कि मैं कुछ इसमें से बता दूँ, main main urban guard vehicle protection मिल जाएगा, इसका प्लस वर्जन जो है वो भी देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा इसमें आपको एंटी थेफ्ट अलार्म मिल जाएगा, टो अवे प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा, इंटीरियर मूवमेंट डिटेक्शन मिल जाएगा, पार्किंग कोलिजन डिटेक्शन मिल जाएगा, जियो ट्रैकिंग मिल जाएगा। तो ये सारे कुछ ऐसे बेहतरीन फीचर्स हैं जो कि आपको इसमें मेन मेन फीचर्स देखने को मिल जाएँगे अगर बात करी जाए सिक्योरिटी के लिहाज से। अब अगर बात करी जाए Mercedes-Benz G-Class के इंजन के बारे में तो आपको बता दूँ इंडिया में जो Mercedes-Benz G350D बेची जाती है इसमें आपको मिलता है 3.0 लीटर्स का डीजल इंजन। ये प्रोड्यूस करता है 282 bhp की पावर और 600 Nm का टॉर्क। अब अगर बात करी जाए G400D model की, जो, जो कि इससे एक ऊपर का मॉडल है, उसमें आपको यही इंजन देखने को मिलता है, लेकिन इसके पावर आउटपुट्स थोड़े से डिफरेंट है। यहाँ पे आपको मिल जाती है पावर ऑलमोस्ट 326 bhp की और टॉर्क मिलता है 700 Nm का। तो ये काफी ज्यादा बढ़िया ट्यूनिंग इसमें मिल जाती है। इसके अलावा देखिए, अगर बात करी जाए इसके ट्रांसमिशन के बारे में तो आपको बताना चाहूंगा कि ये इसमें आपको कंबाइन किया जाता है ट्रांसमिशन के लिहाज से 9 speed torque converter automatic transmission के साथ। अब देखिए, अगर बात करी जाए Mercedes-Benz AMG G63 के बारे में, जो कि इसका टॉप स्पेक वेरिएंट है, इसमें आपको मिलता है 4.0 लीटर्स का twin turbo V8 petrol engine. काफी ज्यादा पावर प्रोड्यूस करने में ये इंजन केपेबल है, ऑलमोस्ट 577 bhp की पावर और 850 Nm का टॉर्क प्रोड्यूस करने में केपेबल है। इसके अलावा अगर इसके ट्रांसमिशन के बारे में बताऊं तो 9 स्पीड आपको टॉर्क कन्वर्टर ऑटोमेटिक जो इसमें ट्रांसमिशन है वो देखने को मिल जाता है। और अगर इसके इंडिया में प्राइस की बात करी जाए तो इंडिया में ये बेची जाती है ऑलमोस्ट 2.19 करोड़ रुपए एक्स शोरूम इसकी प्राइस है। तो देखिए दोस्तों, अब अगर बात करी जाए इसके इंडिया लॉन्च के बारे में तो मेरे हिसाब से ऐसा लगता है कि अगले साल के पहले हाफ या दूसरे हाफ में इसको इंडिया में लॉन्च कर दिया जाएगा, क्योंकि आपको बताना चाहूंगा कि Mercedes-Benz की जो g wagon है वो इंडिया में काफी ज्यादा पॉपुलर है और mercedes को काफी ज्यादा सक्सेसफुल प्रोडक्ट भी है ये mercedes का। तो इस हिसाब से मुझे लगता है कि इंडिया में ये अपडेटेड मॉडल को जरूर लॉन्च करेगा।
अब देखिए फाइनली दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आपको थोड़ा सा 2021 Mercedes-Benz G-Class के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स दी और ये यूरोप में लॉन्च हो गई है उसके बारे में बताया, इसके प्राइस से रिलेटेड कुछ डिटेल्स बताई, इसके इंजन से रिलेटेड कुछ डिटेल्स बताई और आपको इसमें क्या-क्या नए फीचर्स मिलते हैं वो थोड़े से बताए, यानी कि मेन मेन हमने सारी चीजें कवर कर ली। अब अगर आपके पास कोई भी क्वेश्चन है इससे रिलेटेड या फिर कोई भी सजेशन है मेरे लिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों finally at last thank you for watching, drive safe and until next video, good bye.